आज मैं आप लोगों को एक कोबल स्टोन फार्म बनना सिखाऊंगा आप इसे स्टोन फार्म के तरह भी यूज़ कर सकते हो इस फार्म को मैं छे ब्लोक उपर बना रहा हूँ किसी भी तरफ एक ब्लोक प्लेस करके इस तरफ और इस तरफ एक स्ट्यार लगा दीजिए अब कोई सॉलिड ब्लोक से इस तरह से कवर कर दीजिए अब पिस्टन लगाने के लिए यह पर दो ब्लोक लागा है और इस तरह फेस करके दो पिस्टन लगा है यहां पर और यहां पर एक ब्लोक लागा दीजिए जिससे पनी बाहर ना गिरे अब उपर की तरह दो बकेट लागा डाले एक बकेट से भी कम चल जाता है और पानी रोकने के लिए ब्लोक लागा है अब पीछे के साइड एक क्लोक बन लीजिए और इससे पिस्टन को कनेक्ट कर दीजिए यह पर एक लिवर लगा है क्लोक को ओन ओफ करने के लिए अब देख सकते हो स्टोन आगे आना स्टार्ट हो गया है मैंने और एक बल थी लावा डाल दिया पूरा आगे आने के बाद जहां पर यह रुका है उसका एक और दो ब्लोक आगे से एक बाउंडरी बन दीजिए अब एक स्ट्रा ब्लोक को ओन दीजिए अब इह पर दोनों कॉर्णर पर कुछ ऐसा सेब बना जिससे पानी आगे तक जाए अब इह का सारे ब्लोक तोट दीजिए जिससे पानी मीडिल में फ्लो हो अब यह पर एक छेट करके मेंचे कालेक्शन एरिया बना दीजिए अब यह से पंदरा ब्लोक उपर जाए अब इहा एक डिस्पेंसर लागा है क्योंकि क्योंकि पोकेटेटेशन में क्योंके जूप पर नहीं बनता है अब दोनों तरह टोटल ग्यारा ब्लोक आगए जाए और एहा पर टोटल सात्रा रिपीटर लागा जो फूल टिक पे सेट किया हुआ होगा स Taylor चक्राइब करें आप इसे रेड्स टोन जर्स्ट से कनेक्ट करें तभ एहां एक कॉंपूटर और एक ड्लीवर लागा कई अन करने से ही अपका रेड्स टोन गलोक पार्न चाहार्ट हो जाएगा और डिस्पेंसर में केंगे भार देने से अपका कोबल स्टोन फर्म करना स्टार्ट हो जाएगा एक स्ट्रेक की एंगी से मुझे डूता लेकने कोबल स्टोन में लिवर को आफ करने से ये केंगे जूपार भी आफ हो जाएगा अगर आपको की एंगी को यूज नहीं करना तो यह पर एक लैक्स करम बना के आप इसे पिकेट से भी तोर सकते हैं अगर आप फिलक्या चीज तरेंगे साब को इरेक्ट स्टोन मिलेगा इस तरीके से आप एजिली एक कोबल स्टोन फर्म बना सकते हो ऐसा और टूर्टोरियल देखने के लिए सब्सक्राइब कर सकते हो अगर बना सकते हैं